Anita just blog में आपका स्वागत है, हार्दिक शुभकामनाएँ। चलिए आज मैं बनाती हूँ जो गाँव में देहाती स्टाइल में बनते हैं आलू पटल की सब्ज़ी। पहले आप पटल आलू को धोकर साफ़ करके काट लीजिए। काटने के बाद आप उसे कढ़ाई अच्छे से कढ़ाई को गर्म होने दीजिए। जब कढ़ाई गर्म हो जाएगी तो उसमें आप पटल आलू को अच्छे से भूंजिए। तब तक भूंजिए कि जब तक एक तनिक कलर सुनहरा कलर के ना हो जाए। उसमें नमक डाल दीजिए। नमक डालने से होता क्या है कि आपको भुंजाते भुंजाते ये सब्ज़ी पक जाते हैं।
उ देलथिन हमरा।
देखिए हमारा भुंजा के कितना खूबसूरत हो गया, कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में, बड़ा ही मस्त है।
आधे ऊपरे कर। आधा कट जाला।
चलिए अब इसे निकाल कर इसी कढ़ाई में मैं बनाती हूँ मसाला इसकी।
बंद।
देखिए फिर थोड़ा सा तेल ले लीजिए, लगभग दो चम्मच। इसमें लाल मिर्च, तेज़पत्ता, जीरा और जो खड़ा साबुत होते हैं गरम मसाला वो डाल दीजिए, हरा मिर्च, लहसुन, अदरक। उसे अच्छे से फ्राई कर ले। फ्राई करने के बाद उसमें टमाटर डाल दीजिए। ये हमारे यहाँ मड़वा में बनते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट बॉक्स में बताइए कैसा लगा है सब्ज़ी। एक बार हमारे जैसा बना के ज़रूर खाइए। मैं वही सब्ज़ी मसाला डाले जो हल्दी हल्दी, धनिया, काली मिर्च, जीरा पाउडर, हल्दी, मिर्ची, वही डाल कर अच्छे से इसे भूंजिए। धीमी आंच पर भूंजिए। धीमी आंच पर भूनने से होता है कि पक जाता है मसाला। हल्का सा इसमें पानी डालेगा, पानी नहीं डालिएगा तो आपका मसाला जल जाएँगे, इसलिए आप इसे धीमी आंच पर धीरे धीरे भूंजिए। थोड़ा सा इसमें भी नमक डाल दीजिए क्योंकि उसमें नमक मैं कम डाली हूँ। अब इसलिए मसाला भुंजा चुके हैं, इसे भी उसी में डाल को उलट पलट दीजिए। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार हमारे जैसा आप बना के खाइए, उसके बाद आप बताइए कैसे लगा। हमारे यहाँ देहात में मड़वा में सब्ज़ी ऐसा ही बनता है। जब शादी ब्याह होते हैं ना तो मड़वा के दिन ऐसा ही सब्ज़ी बनते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं चावल दाल के साथ खाने में। हमारा सब्ज़ी तैयार हो चुका है।